दुनिया भर बैन लगा रही है Omicron variant आने के बाद और हमारी सरकार ना उड़े बेफिक्रे, मतलब बेफिक्र हो रखी है। मैं आपको सरकार की उन कमियों के बारे में बता रहा हूं जिससे आप लोगों की जिंदगी बचेगी, आप लोगों का भला होगा। तो क्या आपकी जिम्मेदारी नहीं है कि इस वीडियो को पूरा देखने की? डेल्टा वेरिएंट के बाद जो Omicron variant आया, 500 गुना ज्यादा Omicron variant घातक है डेल्टा वेरिएंट से, और, और हमारी सरकार वही गलती कर रही है जो डोनाल्ड ट्रंप के वक्त की थी। इस वीडियो में अच्छे से समझाया है, लास्ट तक जरूर देखिएगा। देखिए, coronavirus के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन को एक्सपर्ट्स ने डेल्टा वेरिएंट से भी ज्यादा खतरनाक बताया है। और डेल्टा वेरिएंट ने कैसी हमारी क्लास लगाई थी सेकंड वेव में, आपको पता है, क्योंकि डेल्टा वेरिएंट में केवल दो ही mutation पाए जाते हैं, लेकिन Omicron variant में 30 से ज्यादा mutation को दर्ज किया गया है। देखिए, ओमिक्रॉन संक्रमित मरीज 35 लोगों तक फैला सकता है ये वायरस, और डेल्टा से 500% ज्यादा संक्रामक है। यानी कि दक्षिण अफ्रीका के Omicron variant का पहला केस जैसे ही घोषित होता है, उसके बाद विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भी इसे कोरोना का सबसे चिंताजनक स्वरूप यानी कि वेरिएंट ऑफ द कंसर्न को घोषित कर दिया है। अब Omicron variant को लेकर के दुनिया भर में डर लगातार बढ़ता जा रहा है, लेकिन भारत में देखिए, भारत में इस वेरिएंट को लेकर के अलर्ट जारी करने के साथ कोविड टेस्ट और टीकाकरण की रफ्तार को बढ़ाने का आदेश दिया गया है। लेकिन जिन देशों में Omicron variant मिला है, वहां से आने वाले यात्रियों पर केवल विशेष नजरें रखी जा रही हैं। इस स्थिति में अगर आप ये सवाल उठाएं कि क्या Omicron variant से बचाव में भारत दोबारा से वही गलती कर रहा है जो डोनाल्ड ट्रंप की फरवरी दौरे के वक्त की थी? Omicron variant ऑफ कंसर्न घोषित किया है, लेकिन सरकार उड़े बेफिक्रे। समस्या यही है। देखो कितना खतरनाक है वेरिएंट ऑफ कंसर्न, ये पहले मैं आपको सिंपल सा इंसाइट देता हूं। किसी वायरस के संक्रमित की गति और खतरे को लेकर के दो पार्ट्स में इसको डिवाइड किया जाता है। पहला होता है वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट और दूसरा होता है variant of concern. Variant of interest की तुलना में वेरिएंट ऑफ कंसर्न ज्यादा संक्रामक, ज्यादा खतरनाक एवं चिंताजनक होना चाहिए और होता है। साथ ही variant of concern break through मामले को तेजी से बढ़ा सकता है और वैक्सीन के असर को भी कम कर सकता है। अभी तक विश्व स्वास्थ्य संगठन ने coronavirus के चार वेरिएंट अल्फा, बीटा, गामा और डेल्टा के वेरिएंट ऑफ कंसर्न की कैटेगरी में रखा था। कोरोना का यह चारों वेरिएंट अलग-अलग देशों में तबाही मचा चुके हैं। भारत में भी कोरोना की दूसरी लहर डेल्टा वेरिएंट की वजह से ही आई थी। इसके अलावा वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट की कैटेगरी में ईटा, आयोटा, कप्पा, जीटा तमाम तरह के आपने देखा नाम रखे गए थे। हालांकि इन वेरिएंट्स का प्रभाव कम होने के बाद इन्हें इस लिस्ट से हटा दिया गया था। और वहीं जैसे ही वेरिएंट ऑफ कंसर्न घोषित होने के बाद Omicron variant के मामले South Africa में, बोत्सवाना में, ब्रिटेन में, बेल्जियम में, जर्मनी में, इजराइल में, चेक गणराज्य में, इटली में, हांगकांग और ऑस्ट्रेलिया में सामने आते हैं, तो ओमिक्रॉन की वजह से इजराइल ने कदम उठाने शुरू कर दिए। इजराइल ने पहले ही दक्षिण अफ्रीका देशों में से 50 को रेड लिस्ट में रख दिया है।
वहीं अब यह खबर सामने आती है कि इजराइल ने सभी विदेशी यात्रियों के लिए अपनी सीमाएं बंद कर दी हैं और कोरोना का नया वेरिएंट सामने आने के बाद यूके और अमेरिका समेत कई देशों ने दक्षिण अफ्रीका पर कई तरह के प्रतिबंध लगा दिए हैं। अब दक्षिण अफ्रीका कह रहा है, देखिए सबसे पहले हमने पता लगाया इस वेरिएंट के बारे में, उसकी पहचान किया हम लोगों ने और उसकी सजा हमें दी जा रही है। इंग्लैंड भी अपने सभी विदेशी यात्रियों को दो कोरोना टेस्ट करवाने होंगे और रिपोर्ट नेगेटिव नहीं आने तक सेल्फ आइसोलेशन करना होगा, मास्क लगाना जरूरी है। दक्षिण अफ्रीका और छह अन्य देशों पर ट्रैवल बैन लगाया गया है। अमेरिका ने भी कई दक्षिण अफ्रीका देशों से आने वाले गैर अमेरिकी नागरिकों के प्रवेश पर रोक लगा दी है। जापान ने इन देशों से आने वाले जापानी नागरिकों के लिए कड़े क्वारंटीन नियम बना दिए हैं। अब जापान में विदेशी नागरिकों के प्रवेश पर अभी तक रोक लगी हुई है। मतलब बताने का मतलब क्या है आपको, यही तो है कि दुनिया भर के देशों ने कोरोना वायरस के Omicron variant के डर से ट्रैवल बैन से लेकर के गाइडलाइंस में बदलाव किए हैं। और हमारे भारत ने क्या किया है? फिलहाल भारत की सरकार ने भारतीय नागरिकों को विदेश भेजने और वापस भारत लाने के लिए 31 देशों के साथ एयर बबल का एग्रीमेंट किया है। समझते जाना, विदेशी यात्री भी भारत की यात्रा करने के लिए स्वतंत्र हैं। भारत का जिन 31 देशों में एयर बबल समझौता है, उसमें से तीन देशों ब्रिटेन, जर्मनी और नीदरलैंड में भी कोरोना वायरस का Omicron variant पाया गया है। भारत की ओर से इन देशों से आने वाले फ्लाइट्स पर बैन नहीं लगाया गया है और भारत की सरकार की ओर से एहतियात के तौर पर पता है क्या किया जा रहा है? दक्षिण Africa, Britain, Mauritius, Brazil, Bangladesh, Botswana, Zimbabwe, New Zealand, Singapore, Hong Kong और इजराइल को जोखिम वाले देशों की सूची में तो डाल दिया गया है, लेकिन इन तमाम देशों से ट्रेवल पर बैन ना लगने आने वाले समय में खतरनाक फैसला साबित हो सकता है। बैन नहीं किया गया है। और अब खबर यह आ रही है कि ओमिक्रॉन कोरोना वेरिएंट दक्षिण अफ्रीका से महाराष्ट्र लौटा एक शख्स वो कोरोना संक्रमित है, अब वहां हड़कंप मचा हुआ है। देश के भुलक्कड़ वर्ग को मैं बता देना चाहता हूं कि भारत में कोरोना महामारी के प्रवेश विदेशों से देश लौटने वाले लोगों के जरिए ही हुआ था और डेल्टा वेरिएंट का मामला भी तभी सामने आया था जब विदेश में फंसे भारतीय लोगों को लाने का काम तेजी से किया जा रहा था। अब दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं ARVIND KEJRIWAL, कई बार अच्छी बातें करते हैं और भारत सरकार से उन्होंने मांग कर दी है, कहा है कि Omicron variant से प्रभावित देशों से आने वाली फ्लाइट्स पर तत्काल बैन लगा दीजिए। मांग गलत नहीं है। आखिर कोरोना महामारी की दूसरी लहर के दौरान डेल्टा वेरिएंट के कहर को भारत सरकार आखिर कैसे नजरअंदाज कर सकती है? Omicron variant में पहले से ही तीस से भी ज्यादा mutation हो चुके हैं। अगर भारत में आने के बाद इसका कोई घातक म्यूटेटेड रूप सामने आता है तो उसकी जिम्मेदारी अब किसकी, सरकार की तो ही होगी। ये बात सही है कि Omicron variant को लेकर के अभी सारी जानकारी सामने नहीं आई है, लेकिन एहतियात अगर हम रखना शुरू कर दें, अगर बचाव करने के तरीके पर अगर हम अमल करने की कोशिश करें, ध्यान देने की कोशिश करें, तो हम जो आने वाले जो नुकसान है भविष्य में उसको कम तो हम कर सकते हैं। लेकिन जो गलती हमें डोनाल्ड ट्रंप के वक्त की थी वो गलती हम दोबारा से कर रहे हैं।
और आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि सरकार ने बैन नहीं लगाया है, आप इस फैसले को कितना गंभीर और चिंताजनक मानते हैं। कमेंट सेक्शन में देखूंगा और पढ़ना मैं चाहूंगा। आप सभी से मैं एक बात कहना चाहूंगा दोस्त, आने वाला वक्त थोड़ा चिंताजनक स्थिति में हम सबको डाल सकता है। बाहर तभी निकले बहुत जरूरी हो। मास्क तो आप परमानेंट लगभग लगभग कर ही लो, आप सैनिटाइजेशन का इस्तेमाल कर लो और दो गज की दूरी बना के रखो अगर बहुत लॉन्ग रन तक आपको कोई समस्या नहीं चाहिए तो। इस वीडियो को तीन व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम। Stay updated, stay educated. सत्यमेव जयते। नमस्कार।